सब्सक्राइब कीजिए आपके अपने YouTube channel education for CBSE को और बेल आइकन को दबाइए ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए। तो आ गए हैं आप तो प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो हम लोग बात करने वाले हैं क्लास सेवेंथ English का चैप्टर नंबर थ्री, जिसका नाम है the desert. ठीक प्यारे बच्चों, तो इस चैप्टर में हम लोग देखेंगे बेसिकली रेगिस्तान के बारे में। जो रेगिस्तान होता है प्यारे बच्चों, वहाँ पे सभी लोग क्या सोचते हैं? सभी लोग सोचते हैं रेगिस्तान एक ऐसा इलाका होता है जहाँ पे पानी नहीं होता है, वहाँ पे जीवन बहुत ही कठिन होता है और बहुत ही दुर्लभ, यानी कि बहुत कम ही लोग वहाँ पे रहते हैं। और इसी के साथ साथ प्यारे बच्चों, बहुत लोग ये भी सोचते हैं कि रेगिस्तान में हमेशा खाली गर्मी ही पड़ती है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। ठीक प्यारे बच्चों, रेगिस्तान ठंडा भी हो सकता है, रेगिस्तान गर्म भी हो सकता है। रेगिस्तान हम उस इलाके को कहते हैं जहाँ पे वर्षा थोड़ी कम होती है और वहाँ पे रेत हो। कोई भी ऐसा स्थान जहाँ पे वर्षा थोड़ी कम हो और रेत हो, उसे हम लोग रेगिस्तान कहते हैं। रेगिस्तान ठंडा भी हो सकता है, रेगिस्तान गर्म भी हो सकता है। रेगिस्तान जो ठंडा होता है वो लद्दाख में पाया जाता है, कश्मीर में। ठीक प्यारे बच्चों, तो वहाँ पे अब जैसे दो पार्ट में डिवाइड हो गया है जम्मू एंड कश्मीर, ठीक है, एक लद्दाख एक जम्मू एंड कश्मीर। ठीक प्यारे बच्चों, तो इसी तरह से वहाँ का जो रेगिस्तान होता है उसे हम लोग कोल्ड डेजर्ट भी कहते हैं, यानी कि ठंडी वाला रेगिस्तान, कोल्ड डेजर्ट। ठीक प्यारे बच्चों, तो इस तरह से प्यारे बच्चों हम लोग ये समझ सकते हैं कि रेगिस्तान ठंडा भी हो सकता है और गर्म भी हो सकता है। अब प्यारे बच्चों हम लोग बात करते हैं कि रेगिस्तान में रहते कौन-कौन है। देखिए रेगिस्तान में प्यारे बच्चों कोई भी जानवर रह सकते हैं, लेकिन वे ऐसे जानवर रेगिस्तान में रह सकते हैं जो कि लॉन्ग टाइम तक सस्टेन कर सकें और सबसे ज़्यादा ज़्यादा टेम्परेचर, सबसे कम से कम टेम्परेचर को सह सके। जैसे मान लीजिए सबसे ज़्यादा गर्मी, मतलब काफ़ी गर्मी हो उसे भी सह सके, काफ़ी ठंडी हो उसे भी सह सके। तो ऐसे लोग क्या करते हैं, रेगिस्तान में रहते हैं। तो रेगिस्तान में प्यारे बच्चों कैसे लोग रहते हैं? ऐसे लोग जो ज़्यादा ठंडी और गर्मी को सह सकें, उस वही लोग रहते हैं। जैसे कि रेप्टाइल्स हो गए, मतलब कि बहुत सारे जैसे छिपकली वगैरह हो गई, ये लोग भी वहीं पे रहते हैं। और प्यारे बच्चों इसी के साथ साथ कैमल वहाँ का शिप कहा जाता है, यानी जहाज़ कहा जाता है। ठीक है, क्यों? क्योंकि यार जो कैमल के पैर होते हैं वो कैसे होते हैं, गद्दीदार होते हैं। ठीक है, तो जो प्यारे बच्चों कैमल होता है वहाँ का बहुत ही अच्छा एनिमल है और ये यहाँ के लोगों को बहुत ही ज़्यादा हेल्प कराता है। और इसी के साथ साथ प्यारे बच्चों कैमल जो होता है वो एक ही बार में बहुत ढेर सारा पानी क्या कर सकता है, पी सकता है और उसे स्टोर कर स्टोर भी कर सकता है। फिर जब वो ढेर सारा पानी पी लेगा, फिर उसी पानी को अगले दिन जब उसे प्यास लगे, अगले दिन जब उसे प्यास लगे, तब वो उसे यूज कर सकता है। और जो कैमल होता है वो सात से आठ दिन तक बिना पानी पिए भी रह सकता है, यदि उसे एक बार ढेर सारा पानी पिला दिया जाए तो। ठीक प्यारे बच्चों, तो इसीलिए जो कैमल होता है इसी पे सभी लोग यहाँ पे सामान वगैरह ढोने का काम करते हैं। और जो सभी लोग होते हैं प्यारे बच्चों, वो पानी की तलाश में कैमल को ही लेकर के जाते हैं ताकि वो ढेर सारा पानी पी ले और उसकी, उसका तो छुट्टी हो गया। मतलब कि अब इन लोगों को कैमल को कभी पानी पिलाना नहीं पड़ेगा, खाली अपने लिए अब पानी की व्यवस्था करनी है। तब ये लोग किसी न किसी तरह अपने लिए भी पानी की व्यवस्था कर लेते हैं। ठीक प्यारे बच्चों, और प्यारे बच्चों इसी के साथ साथ यहाँ पे पेड़ पौधे भी उगते हैं। यहाँ पेड़ पौधे कैसे उगते हैं प्यारे बच्चों? अक्सर जो यहाँ के पेड़ रहते हैं वो कटीले रहते हैं। कैसे रहते हैं? कटीले रहते हैं। तो कटीले पेड़ जो प्यारे बच्चों रहते हैं वो आप लोग हायर क्लास में जानेंगे कि क्यों रहते हैं, ठीक है, साइंस में। प्यारे बच्चों जो कटीले पेड़ रहते हैं वो क्या करते हैं, वो पौधों को आसानी से मतलब पानी की कमी रहते हुए भी जिंदा रहने में मदद करते हैं। और इसके साथ साथ प्यारे बच्चों इनकी जड़ों को लंबा करने में मदद करते हैं, यानी कि इनकी जो जड़ें होती हैं वो बहुत ही ज़्यादा नीचे तक, बहुत ज़्यादा गहराई तक लंबी हो जाती हैं। ठीक प्यारे बच्चों, तो प्यारे बच्चों इससे हमें क्या देखने को मिल रहा है कि रेगिस्तान में भी जीवन संभव है। ऐसा नहीं कि रेगिस्तान में जीवन खाली दुर्लभ ही दुर्लभ है, वहाँ पे कोई नहीं रहता, बहुत कम लोग रहते हैं या फिर मजबूरी वाले लोग ही रहते हैं। प्यारे बच्चों रेगिस्तान में भी काफ़ी अमीर अमीर लोग रहते हैं, ठीक है। तो जो प्यारे बच्चों रेगिस्तान होता है वहाँ का मेन एनिमल कौन है, मतलब कि मेन जानवर कौन है, ये है हमारा कैमल। ठीक प्यारे बच्चों, और यहाँ पे प्यारे बच्चों रेगिस्तान में यदि आपको लोगों को पानी ढूंढना है तो उसकी एक बेस्ट ट्रिक ये सभी लोग बताते हैं कि जहाँ कहीं पे भी थोड़ा ज़्यादा मतलब पेड़ पौधे हों उसी के आसपास पानी रहता है। क्यों? क्योंकि पेड़ पौधे कब उगते हैं? जब उन्हें पानी मिलता है, ठीक है। तो जहाँ पे ज़्यादा पेड़ पौधे उग रहे हैं मतलब वहाँ पे पानी ज़्यादा है, तो वहीं पे सभी लोग क्या करते हैं, या तो खुदाई कर लेते हैं या तो ऑलरेडी वहाँ पे पानी उन्हें मिल जाता है, ठीक है। तो इस तरह से वे लोग पानी प्राप्त कर लेते हैं। तो बस इस तरह से आपका चैप्टर खत्म होता है। मुझे उम्मीद आप लोग समझ में आएगा। यदि आया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए प्यारे बच्चों, बिल्कुल ही फ्री है, कोई भी कॉस्ट नहीं लगने वाला है, ठीक है। और नीचे डिस्क्रिप्शन प्यारे बच्चों एक लिंक दिया गया है, उसमें आप लोग सभी चैप्टर की समरी देख सकते हैं, ठीक है। तो फटाफट से विजिट कीजिए, देर किस बात की। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं अगले वीडियो में। चैनल को प्यारे बच्चों सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, नहीं तो आप लोग सभी नोटिफिकेशन भूल जाएंगे कोई भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो।